हेलो दोस्तों तो आज जो है पाँचवा दिन है और पाँचवें दिन के एंड पे जो काम हुआ है, अभी गेट ये लग गया है और काफ़ी ऊंचा हो गया अब तो छः फीट करीब हाइट हो गई है गेट की। और जो आज का काम एंड हुआ है वो मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ से एंटर होके अंदर। तो ये दीवार तो पीछे पूरी उठ गई थी और ये वाली दीवार जो है नीचे तक थी बस। तो ये चार फीट उठी है, असल में एक दिन में ही पूरी दीवार नहीं उठा सकते हैं, थोड़ा सा डिसबैलेंस होकर ख़राब हो सकती है। तो सिर्फ ये चार फीट आज उठाई है दीवार और उसके बाद यहाँ पे जो डॉग का और एक मुर्गी वगैरह का जो रहेगा सेटअप, उसको भी इतना कंप्लीट किया है। तो पीछे हम इसको चार फीट रख रहे थे, बट चार फीट सोच रहे थे कि हाइट इसकी कम हो जाएगी, कभी अंदर जैसे घुसना है सफाई करने के लिए तो उससे प्रॉब्लम होगी, तो उसको एक फीट और उठा दिया है। अब इसकी हाइट जो रहेगी करीब पाँच फीट रहेगी और पाँच फीट के बाद पहले इसकी जो डेप्थ है इसको हम चार ही फीट रख रहे थे, इसकी भी लेंथ बढ़ा दी है, क्योंकि डॉग वगैरह रखेंगे तो चार बाई चार थोड़ा सा छोटा हो सकता है उसके लिए। और अभी क्या है, अभी ये लेंथ जो है यहाँ से पाँच फीट हो गई है अंदर अंदर, जो अंदर अंदर इसको मिलेगी पाँच फीट। और इतना जो है आप देख सकते हैं ये स्पेस जो है एक डॉग के लिए रहेगा आराम से। और इसमें जो गेट लगेगा वो जालीदार, इसमें लोहे का गेट नहीं रहेगा, जालीदार गेट रहेगा ताकि वेंटिलेशन वगैरह बना रहे। और इस तरफ भी सेम वैसे ही पाँच फीट ऐसे लेंथ है और चार फीट ऐसे, पाँच फीट सॉरी डेप्थ है, चार फीट लेंथ है और हाइट जो है पाँच फीट हो गई। अब देखिए मैं खड़ा हूँ तो ये मेरी हाइट से थोड़ा सा नीचे आ गया, क्योंकि मेरी हाइट जो है फाइव फीट एट इंचज़ है। तो अभी थोड़ा सा ये फ़र्श भी इसका ऊंचा होगा हल्का सा। तो कैसा लगा आपको ये जो डॉग और इसके मुर्गी के लिए बनवा रहे हैं? तो ये इंशाल्लाह कल जो है इसकी पूरी हाइट जो रहेगी वहाँ तक इसका उठ जाएगा। और इसमें सोचे हैं कि सेल्फ टाइप टाइप की इसमें ढाल देंगे, करीब ज़्यादा मोटी नहीं, करीब दो से ढाई इंच मोटी, क्योंकि इसमें पत्थर वगैरह जो गार्डर वाले पत्थर होते हैं उसको लगाने के लिए पता कर रहे थे तो वो ईज़िली नहीं मिल रहा था। तो अभी जो काम कर रहे हैं उन लोगों ने बोला कि आप इस पर सरिया लगा के जैसे सेल्फ़ ढलती है उसी तरीके से आप इस पर दो से ढाई इंच मोटी सेल्फ़ डाल देंगे तो आपका जो है एकदम पक्का काम हो जाएगा। तो उसको भी काम करेंगे। अब जो बात कर रखी है, अब इसमें जो काम है ये दीवार और उठ जाए तो फिर इसमें मट्टी का पटाव जो है इसमें पूरा और इसमें करवा देंगे। और फिर जो काम बचा है यहाँ से जो बाउंड्री जो है ये इधर उठवानी है। तो आज पाँचवें दिन का काम काफ़ी अब समझ में आ रहा है। और कल जो काम होगा, कल आपको ये भी कंप्लीट मिलेगा, ये दीवार भी कंप्लीट मिलेगी और भी छोटा मोटा जो काम रहेगा यहाँ से एक बाउंड्री जुड़वाएंगे, क्योंकि यहाँ से पूरा यहाँ तक जो है वो ईंटों का पूरा प्लेटफॉर्म टाइप का रहेगा, ईंटा बिछवा देंगे जैसे ये बिछी हुई है ना इसी तरीके से। तो जब कभी हमको सेटअप में आना है, बारिश वगैरह हो रही है, नीचे कीचड़ है, तो हम एकदम सूखे से आएंगे और यहाँ से एक स्टेप दे के यहाँ उतर जाएंगे सूखे में ईंटों पे ही, और अपने यहाँ पे डॉग और मुर्गी वगैरह के लिए आ जाएंगे। तो यहाँ पे कुर्सी वगैरह डालना है, पेड़ के नीचे बैठना है, तो वो सब भी आसान रहेगा।
और सेटअप तो अल्हम्दुलिल्लाह अपना आप काफ़ी अच्छा खासा साइज़ दिख रहा है। जब बन जाएगा तो आप लोग के साथ में शेयर करेंगे। अभी ये काफ़ी ऊंची हाइट दिख रही है इसलिए क्योंकि ये जो है यहाँ से ये उसकी ज़मीन है, तो ज़मीन से 10 फीट हाइट पे रखा है। एक फीट ऐसा तिरछा शेड आएगा ताकि पानी वगैरह की जो है वो आराम से पानी नीचे निकल आए। तो अभी जब बनेगा कंप्लीट होगा तो इंशाल्लाह आप लोग को भी देख के बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो आज की वीडियो थोड़ी सी दोस्तों लंबी हो गई है, फिर भी ज़्यादा लंबी नहीं होगी, आपको बोर नहीं किया होगा। कल आपको नई प्रोग्रेस की वीडियो मिलेगी सेटअप की। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाइए। और अगर आपने पुरानी वीडियोस चार दिन की प्रोग्रेस की नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाके चारों वीडियोस आप लाइन से देख सकते हैं। ऐसी मैंने छोटी छोटी शॉर्ट वीडियोस बना के उसमें डाल रखी है। तो इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।